हेलो फ्रेंड, अगर आप lekhpal bharti परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके अंदर जान पैदा करेगी। most important question इस वीडियो में शामिल है, ठीक है, जो कि आपके पीसीएस एग्जाम से सीधे डायरेक्ट उठाए गए हैं। तो ये मान के चलिए आपके इस टॉपिक से काफ़ी क्वेश्चन आने वाले हैं आपके lekhpal bharti परीक्षा में। सो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, नयनार कौन थे? जी हाँ, यहाँ पे बात हो रही है नयनार की, ओके, तो ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी शैव संप्रदाय से। अगर हम बात करें तो दक्षिण भारत में पूर्व मध्यकाल में भगवान विष्णु की पूजा करने वाले अलवार और भगवान शिव की उपासना करने वाले नयनार कहलाते थे, ठीक है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सप्तपर्णी गुफा कहाँ स्थित है? जी हाँ, यहाँ पे बात हो रही है सप्तगुर्ली गुफा की, ओके। चलिए बताइए फ्रेंड, सप्तपर्णी गुफा कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी राजगृह में। प्रथम बौद्ध संगीत यानी अजातशत्रु के शासन में राजगृह स्थित सप्तपर्णी गुफा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में संपूर्ण हुई थी। इसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। इस संगति में बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों यानी विनय पिटक और सुत्त पिटक में विभाजित किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है, आप लोग का कमेंट नहीं आता। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, अथर्ववेद से। अगर हम बात करें गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। इतरे योम कौशिकी नामक ब्राह्मण ऋग्वेद के, शतपथ योम तैत्तिरीय ब्राह्मण यजुर्वेद के तथा पंचविश या तांडव ब्राह्मण सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। क्लियर डाउट? डाउट क्लियर हो तो कमेंट बॉक्स में हमें यस करके जरूर भेजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी गुजरात में। वल्लभीपुर यानी प्राचीन भारत का एक नगर था जो पाँचवीं से आठवीं शताब्दी तक मैत्रक वंश की राजधानी रहा। यह मान्यता अनुसार इसकी स्थापना चार सौ सत्तर ईस्वी में मैत्रेक वंश के संस्थापक सेनापति भट्टारक ने की थी। यहाँ की प्रसिद्धि का महत्वपूर्ण कारण वल्लभी विश्वविद्यालय था, जो तक्षशिला तथा नालंदा की परंपरा में था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दौर समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? जी हाँ, यहाँ पे बात हो रही है दौर समुद्र की। देखिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी होयसल। होयसल राज की राजधानी दौर समुद्र का वर्तमान नाम हेलेबिड है, जो कर्नाटक के हासन जिले में है, ठीक है। जबकि वनवासी कदम्ब की राजधानी थी, योमतालकांड या कुलाल गंगो की राजधानी थी। काकतीय वंश का संस्थापक भीमा प्रथम था, जिसने नलगोंडा यानी हैदराबाद में राज का गठन किया, जिसकी राजधानी अमकोंड थी। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीनहान का विकसित चैत्यगृह कहाँ स्थित है? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी काले में। हीनयान अवस्था का विशालता एवं सार्वजनिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह काले लोनावाला यानी महाराष्ट्र में स्थित है। तो ये यहाँ से डाउट क्लियर, काले कहाँ पे है आपके? महाराष्ट्र में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती थी? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी जैन संहिता। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार को राष्ट्रीय स्तर पर अपनाया था, तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी 1905 में। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 ईस्वी को बंगाल विभाजन की घोषणा की, जिसके परिणाम स्वरूप 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। डाउट क्लियर? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको शाहजहां ने शाह बुलंद की पदवी दी थी? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी दारा शिकोह को। शाहजहां के शासनकाल में उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद दारा शिकोह ने सिर्रे अकबर के नाम से किया था। इसके अंतर्गत बावन उपनिषदों का अनुवाद किया। दारा को उसकी सहिष्णुता व उदारता के लिए लेनपोल ने लघु अकबर की संज्ञा दी। शाहजहां ने दारा शिकोह को शाह बुलंद की उपाधि प्रदान की थी। ओके, चलिए doubt clear. So next question है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित था? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी सैन फ्रांसिस्को में। 1913 ईस्वी में सोहन सिंह भाकना ने Hindustan association of the Pacific coast नामक संस्था की स्थापना की। इस संस्था ने गदर नामक एक अखबार निकाला, जिससे इस संस्था का नाम भी गदर पार्टी पड़ गया। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको द ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता था? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी दादा भाई नौरोजी। क्लियर। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से नहीं था? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा, वेरी इंपॉर्टेंट है इस टाइप के क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में कंफ्यूज करते हैं। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी गोखले। अगर हम बात करें तो 1906 के बाद भारतीय राजनीति में कांग्रेस के अंदर उग्रवादी दल के उदय के साथ साथ देश में क्रांतिकारी उग्रवादी दलों का भी आविर्भाव हुआ। उग्रवादी विचारधारा के चार प्रमुख नेता थे, नोट करिए, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल तथा अरविंद घोष। ओके क्लियर। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी Africa is right option, Asia Africa. Okay चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी महानदी। महानदी पाँच सौ अट्ठावन किलोमीटर लंबी नदी है, ठीक है। ये छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा से निकलकर पूर्व व दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती हुई उड़ीसा के निकट बड़ा डेल्टा बनाती है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन है फटाफट, सबसे पहले भूदान आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुई थी? देखिए यहाँ पे स्टेट की बात हो रही है, ठीक है, यानी किस राज्य से हुई थी। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी आंध्र प्रदेश से। आचार्य विनोबा भावे यानी सर्वोदय सम्मेलन के संदर्भ में 18 अप्रैल 1951 को आंध्र प्रदेश के नलगोंडा जिले में पहुंचे थे। इसी जिले के पोचमपल्ली गांव में विनोबा जी ठहरे थे। इस गांव के प्रवास के दौरान गांव के 40 हरिजन परिवारों के लिए भूमि की समस्या का समाधान तलाशते समय इसी गांव के जमींदार रामचंद्र रेड्डी ने 100 एकड़ भूमि देने का प्रस्ताव दिया। ये प्रस्ताव ही भूदान आंदोलन की उत्पत्ति का कारण बना, ठीक है। तो ये शुरू हुआ था 1951 से। डेट याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, 1951 भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? आचार्य विनोबा भावे जी ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतवा नदी किस नदी से मिलती है?
तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यमुना से। बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है। इसकी लंबाई 480 किलोमीटर है। ये हमीरपुर यानी उत्तर प्रदेश में आकर यमुना में मिल जाती। तो मिलती कहाँ पे है? हमीरपुर। कहाँ पे स्थित है? उत्तर प्रदेश में। बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन से निकलती है और हमीरपुर में यमुना से मिल जाती है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे पर हैं? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी नौ राज्य। पहला गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एवं पश्चिमी बंगाल। क्लियर है? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्कता दशा संदर्भित है। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी निम्न आर्द्रता से। शुष्क दशा से तात्पर्य निम्न आर्द्रता से यानी वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को आर्द्रता कहते हैं। आर्द्रता को ग्राम प्रति घन मीटर में मापा जाता है। Doubt clear? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी काली मिट्टी। काली मिट्टी मुख्यतः महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु क्षेत्र में पाई जाती है। डाउट क्लियर है? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण ओरोबैकी खरपतवार पाया जाता है। देखिए यहाँ पे बात हो रही है साधारण ओरोबैकी खरपतवार के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट है इस टाइप क्वेश्चन। चलिए फ्रेंड बताइए इसका राइट ऑप्शन। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी तंबाकू के खेत में। वैज्ञानिक भाषा में ओरोबैंकी या हिंदी में आज्ञा के नाम से इसे जाना जाता है। ये परजीवी किस्म का पौधा है जो कि तंबाकू के अलावा चना, सरसों, टमाटर एवं जीरे की फसलों को भी चौपट कर देता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इलायची के उत्पादन में पहचान नहीं रखता? जी हाँ, सही सुना, इलायची के उत्पादन में पहचान नहीं रखता, यानी यहाँ पे इलायची नहीं होती। तो चलिए बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा है? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी उड़ीसा। कर्नाटक, तमिलनाडु राज्य में इलायची का उत्पादन होता है और केरल में। क्लियर है डाउट? यहाँ से सभी को आना चाहिए ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है। चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। सबसे अधिक प्रोटीन किस में पाई जाती है? यहाँ पे दो ऑप्शन है जो कि आपके फिफ्टी परसेंट यानी डाउटफुल वाले हैं, ठीक है। यानी यहाँ से जिसको आएगा वो आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर लेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीठी नदी कौन सी झील से निकलती है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी पोई झील। मीठी नदी मुंबई में प्रवाहित होती है। इसकी उत्पत्ति का प्राथमिक स्रोत बिहार झील व द्वितीय स्रोत पोई झील है। ये पंद्रह किलोमीटर लंबी नदी है। कितना? पंद्रह किलोमीटर मात्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देखते हैं फ्रेंड। भारत में कोयले का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य से होता है? ये चार ऑप्शन आपके सामने है। सबसे अधिक उत्पादन की बात हो रही है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। चलिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी उड़ीसा। भारत में कोयले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य झारखंड है, लेकिन विकल्प में झारखंड न होने के कारण उड़ीसा सही उत्तर होगा, यानी झारखंड। और यहाँ विकल्प में झारखंड है नहीं तो Orissa is a right option. Okay चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूमस उदाहरण है एक। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी मृदा संरचना का। किसी भी मृदा में पाए जाने वाले सभी विच्छेदित कार्बनिक पदार्थों को ह्यूमस कहते हैं। ह्यूमस का निर्माण विभिन्न पादप एवं जंतु अवशिष्टों के विच्छेदन द्वारा होता है। ये विच्छेदन मृदा में पाए जाने वाले कवक एवं जीवाणु आदि करते हैं। तो ऑप्शन ए is right option. So next question है, अरावली श्रेणियां किस राज्य में स्थित है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी राजस्थान में। अगर हम बात करें तो अरावली पर्वत श्रेणी गुजरात के पालनपुर से लेकर राजस्थान एवं हरियाणा से लेकर दिल्ली तक 800 किलोमीटर की लंबाई में है। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल के प्रोटीजोइक युग में हुआ था। ओके, इसकी सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर है जो कि 1722 मीटर है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है? जी हाँ, यहाँ पे बात हो रही है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी एशिया महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है। ये वन गर्मी के प्रारंभ में ही अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसलिए इन्हें पतझड़ या मानसूनी वन भी कहते हैं। ये वृक्ष अधिक लंबे या सघन नहीं होते। इनमें साल, सागौन, शीशम, चंदन, आंवला इत्यादि वृक्ष आते हैं। क्लियर है? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी Tamil Nadu. Okay, so next question है, सारगासो समुद्र की विशेषता है। जी हाँ, सही सुना आपने, यहाँ पे बात हो रही है सारगासो समुद्र के बारे में। चलिए फ्रेंड बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। सो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी यानी समुद्री वनस्पति है। महासागरों में जब गर्म और ठंडी जल धाराएं चलती हैं तो जहां एक दूसरे का मिलन होता है प्लांटक नामक समुद्री वनस्पति पाई जाती है और इस स्थान पर मत्स्य या मछली का उत्पादन केंद्र पाया जाता है। यानी इधर से गर्म धारा और इधर से ठंडी धारा जहाँ पे मिलती है यहाँ का टेम्परेचर बराबर होता है। यहाँ पे सारगोसो यानी समुद्र वनस्पति पाई जाती है और मछलियाँ अपना अंडा बच्चा करती हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सिको सबसे बड़ा उत्पादक है। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी चांदी का। यहाँ से ये डाउट क्लियर हुआ फ्रेंड। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग एस लिखकर भेजिए और आपको वीडियो कैसे लगी आप बने रहिए हमारे youtube चैनल के साथ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you.